V K News Uttar Pradesh Uttarakhand, सच का सारथी।
Nupur Sharma का विवाद आग की तरह पूरे देश और विदेश में फैल चुका है। पूरे छप्पन अरब देश भारत के खिलाफ उतर चुके हैं। अभी तक विदेशों में ही बवाल मच रहा था, लेकिन अब भारत के हर राज्य में बवाल शुरू हो गया है। हर जगह से तस्वीरें सामने आ रही हैं जहां पर कट्टरपंथी सड़क पर उतरकर पत्थर बरसा रहे हैं, वो nupur sharma को फांसी देने की मांग कर रहे हैं। इन सबको लेकर कई आगजनी की गई, इसमें कई लोग घायल हो गए और कईयों की मरने की भी खबर सामने आई है। इन सबको लेकर हर राज्य में पुलिस एक्शन ले रही है, लेकिन इसी बीच एक बड़ी जानकारी सामने आई है जहां पर गृह मंत्रालय ने एक बड़ी बैठक की है और इस सब पर अब बड़ा एक्शन लेने की तैयारी की जा रही है। जी हां, अमित शाह अब पूरी तरीके से मैदान में उतर चुके हैं और जिन्होंने भी यहां पर पत्थर बरसाए थे सभी की तुड़ाई अब जल्दी ही करने वाले हैं। दरअसल भाजपा की पूर्व प्रवक्ता nupur sharma इस्लाम के पैगंबर मोहम्मद के कथित अपमान के नाम पर देश भर में किए जा रहे दंगे को लेकर केंद्रीय गृह मंत्रालय ने सभी राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों की पुलिस को सतर्क रहने को कहा है। मंत्रालय ने कहा है कि हिंसा के दौरान उन्हें निशाना बनाया जा सकता है। आपको बता दें, शुक्रवार को विरोध प्रदर्शन के नाम पर देश के कई शहरों में दंगे किए गए। इस दौरान दंगाइयों ने पुलिस पर हमला किया। इस दौरान तोड़फोड़, आगजनी और पथराव की कई गंभीर घटनाएं सामने आई। मंत्रालय के एक वरिष्ठ अधिकारी के मुताबिक कानून व्यवस्था बनाए रखने के लिए तैनात पुलिसकर्मी से उचित दंगा गियर में रहने के लिए कहा गया है। पूरी तरीके से यहां पर गृह मंत्रालय अब सख्त हो गया है। अधिकारी ने यह भी कहा है कि पुलिस को भड़काऊ भाषण देने वाले लोगों पर पैनी नजर बनाए रखने के लिए कहा गया है। इसके अलावा राज्य पुलिस से अपने भाषणों में हिंसा, भड़काऊ बयान देने वाले और उसे लाइव पोस्ट करने वालों की पहचान करने को कहा गया है ताकि उनके खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई जरूर की जा सके। Desk report, Aman, V K news.